दोस्तों ये मेरे पास है एक projector, आप जानते ही हैं, तो आप इसको होम थिएटर के रूप में यूज़ कर सकते हैं या ऑफिस में यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़ इसमें होती है एक Projector Lamp, जो कि इसकी जान होती है, जिससे कि इसकी पिक्चर क्वालिटी, brightness बहुत ही कमाल की होती है और लॉन्ग लाइफ के लिए चलता है। अब दोस्तों फेक, असली, नकली बहुत सारे लैंप आते हैं, तो इसका आज आपको मैं सोल्यूशन देने वाला हूं। तो दोस्तों मैं हूं Sachin Gill, नमस्ते जी। दोस्तों क्या आप एक projector use करते हैं या एक नया projector buy करना चाहते हैं? तो दोस्तों चाहे वो आपके ऑफिस यूज़ के लिए हो, स्कूल हो या होम थिएटर सिस्टम के लिए हो, तो projector में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है Projector Lamp, जो कि आपके projector की जान होता है। कहें तो मतलब उससे पिक्चर क्वालिटी बेस्ट दिखती है या बैड होती है, तो वो उस पर डिपेंड करता है। बट क्या आप जानते हैं किसी Projector Lamp की कुछ लाइफ होती है। लाइफ से मतलब कहें कि कुछ टाइम बाद वो Projector Lamp धीरे धीरे brightness कम होती है और उसकी पिक्चर क्वालिटी भी खराब हो जाती है। फिर वो आपको Projector Lamp कुछ समय के बाद चेंज करना पड़ता है, जिससे कि वापस उस projector की लाइफ वापस आ सकती है, या कह सकते हैं उसकी पिक्चर क्वालिटी वापस से परफेक्ट हो जाती है। बट क्या आपको पता है कि अगर projector की जो लैंप है वो डुप्लीकेट हो या किसी अच्छे ब्रांड का ना हो, तो उसकी जो पिक्चर क्वालिटी है इतनी घटिया हो जाती है कि आपको देखने का मन नहीं करता और आप चाहते हैं यार इस projector को जो है ना मैं फेंक दूं। तो दोस्तों अब सबसे बड़ा सवाल कि Projector Lamp असली है या नकली है, जेन्युइन कह लीजिए या फर्जी कह लीजिए, तो कैसे पता करें? दोस्तों इससे क्या मतलब है, आपके इमोशंस कनेक्ट होते हैं आपके projector से। जैसे कि आप ऑफिस में जाते हैं, प्रेजेंटेशन देते हैं, एक तरीके से इमोशन कनेक्ट हो जाता है। बट दूसरी तरफ आपके घर में गेस्ट आते हैं, वहाँ पे भी इमोशन कनेक्ट हो जाता है। कैसे होता है कि जब वो आपकी पिक्चर्स या जो मूवीज़ है देख रहे हैं, बट अचानक से क्या होता है कि वहाँ पर जो वीडियो है या वो है उसकी brightness बहुत कम हो जाती है और आपको डल से दिखने लगता है, तो आपको एक तरीके से शर्मिंदगी महसूस होती है उन गेस्ट के सामने। तो दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए किसी अच्छे ब्रांड का ये एक प्रोडक्ट हो। अब अच्छे ब्रांड से क्या मतलब है कि जो लाइटिंग बनाने की एक बहुत पुरानी और बढ़िया कंपनी हो, जो मतलब इसमें मास्टर हो। तो दोस्तों इससे बचने के लिए आपको एक जेन्युइन लैंप यूज करना चाहिए, वो भी अच्छे ब्रांड का। अब अच्छे ब्रांड से क्या मतलब है कि AMS Osram company है। दोस्तों ये जो कंपनी है 110 साल पुरानी है और गर्ज ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है और जो को हेडक्वार्टर है वो म्यूनिक जर्मनी में है। तो ये इसी क्षेत्र में यही चीज़ें बनाती है। इसका एक प्रोडक्ट है P V I P lamp, जो कि यूज़ होता है आपके ई सिनेमा हॉल में, स्कूल में, आपके एजुकेशन ऑफिस वगैरह में। ये जो projector use होते हैं वहाँ पे ये लैंप यूज़ होता है। बट दोस्तों आपको ये भी देखना कि वाकई में आपका Projector Lamp अच्छा है या नहीं, उसकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी है, brightness ज़्यादा है, तो ये कैसे पता करें। तो दोस्तों आज मैं आपको यही दिखाने वाला हूँ, कुछ पॉइंट्स के साथ मैं आपको बताऊंगा कि जो Osram का ये जो PVIP एक लैंप है, ये दूसरे प्रोडक्ट से कैसे अच्छा, कुछ पॉइंट के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप मेरे पास देख रहे हैं यहाँ पे दो Projector Lamp, एक इसमें Osram है और एक इसमें दूसरा जो हमने किसी सेकेंडरी मार्केट से उठाया है। अगर इसमें देखें तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा। सबसे पहले तो अगर Osram वाला आप प्रोडक्ट यूज़ करते हैं ना, तो उसकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा चलती है दूसरे के मुकाबले, मतलब उसकी brightness कम हो जाती है बहुत जल्द जो नकली वाला होता है। बट यहाँ पे Osram की जो है वो बहुत लॉन्ग टर्म के लिए जो है लाइफ रहती है और अच्छी brightness आपको देखने को मिलती है। दोस्तों किसी भी लैंप में आपको देखना है तो इलेक्ट्रोड गैप जो है वो कितना ज़्यादा होता है वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है उसकी brightness अच्छी क्वालिटी पे। तो आपको जो नकली या फर्जी कहे ना, उसमें आपको 30% तक एक्स्ट्रा गैप्स मिल जाता है। दोस्तों Osram PIP जो लैंप होता है उसके थ्रू जो है आपको जो पिक्चर क्वालिटी क्रिस्टल क्लियर मिलती है, एकदम ब्लर नहीं होती, जबकि नकली वाले में आपको ब्लर मिलती है। जबकि साइडों से अगर देखेंगे ना, रेक्टेंगल जैसे होता है तो साइडों से देखें वहाँ पे ब्लर आपको नजर आता है, यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर इससे नजर आएगी। दोस्तों Projector Lamp में वाइब्रेंट कलर ही मैटर नहीं करते, brightness बहुत ज़्यादा मैटर करती है, जो कि Osram PIP जो लैंप्स हैं उसमें जो brightness को लेकर बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया, क्योंकि brightness से ही वाइब्रेंट कलर्स निकलते हैं, सब इससे ही होता है, तो इसमें ये सबसे ज़्यादा ध्यान रखा गया। दोस्तों फेक लैंप्स में आपको ऑप्टिमाइजेशन देखने को नहीं मिलता, जबकि Osram का लैंप ये ऑटोमेशन मशीन से बनता है, जिसमें कि एक बर्नर ट्यूब होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होती है। ये जो बनती है बर्निल जर्मनी वाली फैक्ट्री में इसको ऑटोमेशन मशीन के थ्रू बनाया जाता है, जिसमें कि हाई प्रेशर मर्क्यूरी 30 kPa तक होती है, जो कि बहुत ही कमाल का ये प्रोडक्ट आपको देखने में मिलता है, जो कि लंबे समय तक आपका प्रोडक्ट चलता है। जबकि फेक जो लैंप होता है बिना ऑटोमेशन मशीन के बनता है और उसमें जो है बैड क्वालिटी का प्रोडक्ट लगता है, जिसकी वजह से वो जो पिक्चर क्वालिटी वो भी अच्छी नहीं होती और साथ ही साथ ये आपको हर्ट भी कर सकता है, मतलब नुकसान कर सकता है, आग भी लग सकती है, बहुत सारी चीज़ें इसमें हो सकती हैं। तो दोस्तों आज से जब भी आप Projector Lamp ले तो बहुत सोच समझ के ले, मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे सारे ऑप्शन, कौन सा Projector Lamp अच्छा है, किसमें क्या है। तो जब भी बाई करें तो Osram का original P V I P projector lamp purchase करें। तो दोस्तों लेने से पहले ये जरूर देखें कि परचेज कहाँ से करना है। आप सोच रहे हैं यार परचेज करना है Osram का, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से परचेज करिए, क्योंकि फेक हर जगह प्रोडक्ट है, हो सकता है Osram का फेक प्रोडक्ट भी मिल जाए। और अगर आप देखें तो आईफोन, एप्पल वॉच 8 जैसी जो नकली चीज़ें आपको मिल जाती है, तो आपको नहीं लगता कि Osram का PVIP आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा? तो नीचे डिस्ट्रीब्यूशन जो डीलर्स हैं उनकी लिंक है, वहाँ पे जाएं, उनको फ़ोन करें, वहाँ से परचेज। ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर करना, क्योंकि ऐसी नकली और फेक वाली चीज़ें मैं आपको बताता रहता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको Projector Lamp परचेज करना हो और brightness काफ़ी अच्छी रहे तो Osram का PVIP करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जरूर जाके इसको चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी कमेंट में लिख के आप पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब देंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, Vande Mataram.